Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो सुबह के कामों से हमारे ब्लॉग की शुरुआत हो गई है और इधर हम आ गए हैं अपनी पक्की रसोई में। तो ये कल शाम को बाज़ार से सब्जियां आई थी तो वही हम रख रहे हैं। तो इनको रख देते हैं पहले, उसके बाद में सोचते हैं कि आज हमको क्या बनाना है। और जो ये हरी सब्जियां हैं ये बहुत जल्दी से ही सूख जाती हैं, तो पहले हम सब्जियों को अच्छे से रख देते हैं, उसके बाद में ही खाना बनाते हैं। तो आज हम बैंगन बनाएंगे, तो बैंगन हम पहले ही बना लेंगे क्योंकि बैंगन तो बहुत जल्दी से ही सूख जाते हैं, फिर वो छीलते हुए भी नहीं बनते हैं। तो बैंगन की ही सब्जी बनाएंगे और बाकी की सब्जियां हम अच्छे से रख देते हैं। और तरबूज भी कल बाज़ार से आया था, तो दो आए थे तरबूज, एक काट लिया गया है तो वो सभी लोगों ने खाया है और एक अभी रखा है। और टमाटर प्याज को हम कमरे में अंदर रख देंगे क्योंकि बहुत जल्दी से ही बंदर आ जाते हैं। तो ये जो बड़ी बड़ी चीज़ें हैं इनको बंदर नहीं ले जा पाते हैं, लेकिन छोटी छोटी चीज़ों को खा लेते हैं और ख़राब भी कर डालते हैं। तो टमाटर प्याज को हम कमरे में रख देंगे। और इधर उसके बाद में हम सेकने लगे हैं रोटियां। तो सब्जी हमारी बन चुकी है और हमने बैंगन की सब्जी बनाई है जो कि आप सभी को बताया है। तो जैसे हम बनाते हैं, पहले उबालने के लिए हमने बैंगन रख दिए थे, उसके बाद में हल्दी मिर्चा डालकर लहसुन से छौंका लगा दिया है। तो इसी तरीके से हम बैंगन की सब्ज़ी बनाते हैं। तो हमने बैंगन की सब्ज़ी बना ली है। उसके बाद में रोटियां आप सेंक लेते हैं, वो भी मोटी मोटी, तो मोटी वाली ही रोटियां सेकें क्योंकि बैंगन की सब्ज़ी बनाई है तो बैंगन की सब्ज़ी के साथ में सभी लोग मोटी रोटियां ही पसंद करते हैं। और वैसे भी हम ज़्यादातर मोटी रोटियां ही बनाते हैं। जब कोई ऐसी सब्ज़ी बनती है तो हमने कहा चलो मोटी रोटियां ही बना लेते हैं। और आज बैंगन के साथ में चावल भी नहीं बनाए हैं क्योंकि बैंगन के साथ में चावल भी नहीं खाए जाते हैं, तो आज सारी रोटियाँ ही हम सेकेंगे। तो जल्दी जल्दी से सभी रोटियां सेंक लेते हैं और सभी रोटियां हम मोटी वाली ही सेकेंगे। और आज आरोही के पापा भी यहीं पर थे, तो आरोही के पापा ने हमारा ब्लॉग भी शूट कर दिया था। तो किसी किसी दिन जब भी मन होता है तो वो हमारा काम कर देते हैं, बोल देते हैं, और नहीं मन होता है तो नहीं भी करते हैं, तो कोई ज़बरदस्ती भी नहीं है। तो आज हमारा ब्लॉग उन्हीं ने ही शूट किया है। तो रोटियां सेकते टाइम वो आ गए थे क्योंकि खाना भी उनको खाना था, तो हमने कहा चलो दो चार रोटियां सेक देते हैं, उसके बाद में तुम्हारे लिए थाली लगा देते हैं और बाकी की है ना कि बाद तक हम सेकते रहेंगे। तो इतनी जल्दी से मोटी रोटियां सिक भी नहीं जाती हैं। वैसे परथनी जो है ना कि जो फुलकियाँ होती हैं वो जल्दी से ही पतली वाली रोटी सिक जाती हैं, लेकिन मोटी रोटी सेकने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है और इनको धीरे धीरे आंच में पकाना भी होता है। तो आज हमने एकदम से पास से आप सभी को दिखाया कि मोटी रोटियां हम कैसे बनाते हैं और बहुत ही अच्छे से ही मोटी रोटी बन जाती हैं। तो काफ़ी दोस्तों को हमारे मोटी रोटियां पसंद आती हैं, तो अच्छी भी बताती हैं कि आप बहुत ही अच्छे से मोटी रोटियां बनाते हो।
हमसे ऐसी नहीं बनती हैं, लेकिन सभी से बन जाती हैं। आप बनाते रहिए तो बराबर से बनती रहेंगी, क्योंकि हमसे भी पहले नहीं बनती थी। जब हम बनाते हैं बराबर से तो हमसे अब बहुत ही अच्छे से ही मोटी रोटियां बन जाती हैं। और चूल्हा भी हमारा बहुत ही अच्छे से ही जल रहा है, तो अच्छे से हमारी रोटियां भी बन रही हैं, क्योंकि जब तक चूल्हा अच्छे से नहीं जलेगा तब तक अच्छे से रोटियां भी नहीं बनती हैं, चाहे मोटी वाली सेको या फिर पतली वाली सेको। तो चूल्हा भी हमारा अच्छे से जल रहा है। और आज हमने एक मोटी सी लकड़ी लगा ली थी, तो हमसे है ना कि मोटी लकड़ी से जल्दी से रोटियां सिक जाती हैं। और जब तक हम मोटी लकड़ी ना लगाएं, पतली जो लकड़ियां होती हैं इनसे सेकें, इनसे इतने अच्छे से हमसे मोटी रोटी या पतली रोटी कैसी भी रोटी हो हमसे इतने अच्छे से नहीं बनती है। तो इसी वजह से हम जब भी रोटियां सेकते हैं तो मोटी लकड़ी अगर होती है तो मोटी लकड़ी ही लगाते हैं, तो अच्छे से हमारी रोटियां बन जाती हैं। तो एक तरफ से हमारी रोटी तवे पर की हो गई है, तो दूसरी तरफ हमने कर दी है, तो दोनों तरफ से हो जाए उसके बाद में घे में सिकने के लिए रख देते हैं। और तब तक एक रोटी हमारी सिक रही थी और एक रोटी हम बना भी रहे थे। तो इसी तरीके से एक बनाते रहते हैं, एक तवे पर रहती है और एक रहती है घे में। तो एक कहावत भी कही जाती है जो कि हम लोग छोटे पर बहुत ज़्यादा इसको कहते थे, एक खड़ी एक पड़ी एक दमादम नाच रही। तो इस तरीके से कहावत भी कही जाती है रोटियों के लिए, जो कि रोटी होती है क्योंकि एक तवे पर पड़ी रहती है और एक हाथ में हम लोग पैते रहते हैं जिसको हम नाचना बोलते हैं, और एक घे में सिकती रहती है। तो इसी तरीके से ये कहावत भी कही जाती है, जो कि पहले हम लोग बहुत ज़्यादा ये कहावतें कहते थे छोटी मोटी, जो कि बहुत ही अच्छी भी लगती थी पूछने में, एक दूसरे से पूछते भी थे। लेकिन अब कहाँ वो बातें, अब तो सिर्फ यादों में ही रह गई हैं वो बातें। अब तो कामों से ही नहीं फुर्सत मिलती है, जब कभी याद आ जाती है तो आप सभी के साथ में भी शेयर कर देते हैं। तो काफ़ी पहले बातें याद रखते थे कि कहावतें भी बहुत सारी आती थी, तो एक दूसरे से बराबर पूछते ही रहते थे। लेकिन ये बात है आप सभी के साथ में ये एक बात हम आज शेयर करने वाले हैं, जो कि है ना कि हम पहले बहुत ही सीधे साधे और शर्मीले टाइम में ज़्यादा ही कुछ थे, लेकिन अब भी हैं, लेकिन उतने ज़्यादा नहीं है। पहले बहुत ही ज़्यादा थे, किसी से भी बातें आते नहीं करते थे, बहुत ही कम ही बातें करते थे। जिससे रोज़ बातें करते थे उसी से बातें करते थे, और कोई अगर नया हमारे सामने आ जाता था उसके सामने तो हम बोल ही नहीं पाते थे। और अब फिर भी थोड़ा बहुत अब बोल लेते हैं, क्योंकि थोड़ा बहुत हम सीख गए हैं बोलना। और पहले तो बिल्कुल भी हम नहीं बोल पाते थे, ऐसे ही जिससे हम रोज़ बातें करते रहते हैं उसी से बातें करते थे, लेकिन दूसरे से बिल्कुल भी नहीं बोल पाते थे। कोई अगर नया आ गया तो उससे हम बोलते भी नहीं थे, ना तो उसके सामने ज़्यादातर जाते थे। तो अब तो बहुत चीज़ें जैसे है ना कि बदल गई हैं, अब बोलना भी सीख गए हैं थोड़ा बहुत। तो बहुत सारे लोग हमको देखते हैं जो कि पहले के लोग हैं, जिससे हम पहले मिले हैं, तो वो लोग हमसे बोलने भी लगते हैं कि पहले बिल्कुल भी नहीं बोलती थी, अब तो बोलना सीख गई हो। तो हाँ, थोड़ा बहुत बोलना सीख गए हैं, हम भी बोल लेते हैं कि हाँ थोड़ा ही बहुत सीखे हैं, ज़्यादा नहीं, फिर भी ज़्यादा नहीं बोलते हैं, क्योंकि पता नहीं क्यों थोड़ा सा डर भी लगा रहता है और कुछ बातें ऐसी भी होती हैं कि जो शुरू से थोड़ा बहुत कम बोलता है वो कम ही बोलता है, तो इसी वजह से थोड़ा बहुत हम कम ही बोलते हैं। और इधर हमने झाड़ू वाड़ू लगा दिया है, घर पर भी झाड़ू लगा दिया है और पीछे वाले घर में भी साफ़ सफाई कर दी है अच्छे से, बिस्तर इस्तर भी हटा दिए हैं और खटिया को भी खड़ा कर दिया है। तो इधर हम आ गए हैं अपनी रसोई में, तो यहाँ पर भी साफ़ सफाई कर देते हैं। तो राख को भी हमने भरकर बरोसी में कर दिया है। और आज हमने कहा कि जो इसकी दीवारें हैं इसको भी अच्छे से साफ़ कर देते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है ना कि ये धुआं निकलता है कंडा लकड़ी से, तो ये चिपक जाता है, फिर इसको झाड़ना होता है। तो हमने कहा चलो झाड़ देते हैं झाड़ू से, और बहुत ही काला काला निकलता है, तो यहाँ पर निकला भी था काला काला, तो हमने अच्छे से झाड़ दिया है। उसके बाद में अच्छे से झाड़ू लगा देते हैं और Chulhe ki putai करेंगे, जो कि ये तो रोज़ की ही साफ़ सफाई है, लेकिन कभी कभी ऐसा हो जाता कि अच्छे से साफ़ सफाई हो जाती है रसोई की, जैसे कि आज हमने कर दी है। क्योंकि जो ऊपर रसोई में फट्टी बंधी हुई है छत में, तो उसमें ही ये चपक जाता है सारा काला काला, तो उसी को आज हमने झाड़ दिया है अच्छे से, तो अच्छे से साफ़ हो गई है। वैसे तो मिट्टी गिर रही थी, तो इसी वजह से पापा ने ऊपर की साइड में फट्टी बांध दी है, तो अब मिट्टी इट्टी तो नहीं गिरती है। और जो चिड़िया ने अपना घर बनाया था वो भी हटा दिया है, बस बच्चे छोटे छोटे थे तब तक ही यहाँ पर रुकी, उसके बाद में अब तो नहीं ज़्यादा आती हैं, कभी कभार आ जाती हैं। तो वहाँ पर से भी अब कोई ना तो कूड़ा उड़ा गिरता है, ना ही मिट्टी इट्टी गिरती है, तो इसी वजह से हमने पहले हटाया नहीं, क्योंकि चिड़िया का जो घर है ना कि दो बच्चे थे, इतने प्यारे प्यारे से बच्चे थे, तो अच्छा नहीं लग रहा था। तो अब तो चली गई हैं चिड़िया, अब कभी कभी आ जाती हैं तो यहाँ पर बैठ जाती हैं, वैसे तो नहीं आती हैं। और इधर हमने Chulhe ki putai भी कर दी है, तो बस जल्दी जल्दी पुताई कर देते हैं। और अभी और भी बाकी के काम करने बाकी हैं, क्योंकि आज लगाना है गोबर बठिया में, तो वही हम सोच रहे थे कि जल्दी जल्दी से घर के काम हो जाए, उसके बाद में गोबर भी लगवा देते हैं। और काफ़ी गोबर इकट्ठा हो गया है, लेकिन बादल तो छाए हुए हैं, फिर भी बुआ ने कहा कि चलो गोबर लगा देते हैं। और बादल तो ऐसे रोज़ ही रहेंगे, और हम काम अपने कब तक इनको रोके रखें कि ना लगाएं, आज ना लगाएं, कल ना लगाएं, परसों ना लगाएं। तो बुआ ने कहा चलो लगा देते हैं। तो इधर हम लोग तीनों लोग लगे हुए हैं, हमारी ननद जी, बुआ और हम तीनों लोग लगे हुए हैं। तो बस जल्दी जल्दी गोबर को लगा देते हैं। और हम और हमारी ननद जी है ना कि वो लूड़े बना रही हैं गोबर के, और बुआ बठिया में थोप रही हैं। तो बुआ अच्छे से थोप लेती हैं, तो हमने कहा चलो थोड़ी सी हमारी तबीयत भी इन दिनों में ठीक नहीं है, क्योंकि सर्दी जुकाम हो गया है। आप सभी को आवाज़ से ही पता चल रहा होगा कि थोड़ी सी आवाज़ भी हमारी चेंज सी हो गई है, बदली बदली सी, तो अच्छा भी नहीं लगता है। तो हमने कहा चलो बैठे बैठे लूड़ा बनाते रहेंगे। और हमारी ननद जी की भी थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है, जैसी तबीयत हमारी है वैसी उनकी भी तबीयत है, उनको भी सर्दी जुकाम हो गया है। तो फिर हम लोग लूड़ा बना रहे हैं और बुआ बठिया में गोबर लगा रही हैं। और वैसे तो बुआ अगर अकेले लगाती तो काफ़ी टाइम लग जाता, तो हम लोग इसी वजह से हेल्प कराने के लिए आ गए हैं।
तो हम लोग तीनों लोग मिलकर जब करेंगे काम तो थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। और वैसे भी रोज़ रोज़ बादल छाए रहते हैं, तो 8-10 दिन का गोबर भी इकट्ठा हो गया था, तो एक साथ में इतना गोबर लगाना भी मुश्किल थोड़ा सा हो जाता है। तो फिर इसी वजह से हम लोग तीनों लोग लगे हुए हैं, तो जल्दी जल्दी लगा देते हैं गोबर बठिया में। और वैसे भी आज भी थोड़े से बादल आदल छाए हुए हैं, और जब बादल आदल छाए रहते हैं और बारिश वारिश होने लगती है फिर बठिया को भी ढकना पड़ता है। तो थोड़ा थोड़ा गोबर लगाने से तो अच्छा है एक साथ में ही बठिया में गोबर लगा दो, तो अच्छे से गोबर भी लग जाता है और एक साथ में ही सूख जाता है। तो आज बुआ पूरे बठिया में गोबर लगाएंगी, तो अभी तो नीचे ही लगा रही हैं, अभी ऊपर भी लगाएंगी सीढ़ी लगाकर। तो बहुत सारे लोग तो एक साथ में ही लगा देते हैं, पूरे बठिया में एक साथ में ही गोबर लगा देते हैं, लेकिन हमारा इतना ज़्यादा गोबर इकट्ठा नहीं हो पाया था, तो 2-3 बार में लगाया है बठिया में गोबर। तो इस बार पूरे में अब लग जाएगा, उसके बाद में अब गोबर लगाना नहीं होगा। तो आज हमारा पूरा बठिया बन जाएगा, तो अच्छे से आप सभी को दिखाएंगे। और बहुत ही अच्छे से बठिया बनाया जाता है, इसमें डिज़ाइन भी बनाई जाती है। तो अभी तो बुआ बठिया में गोबर लगा ही रही है, उसके बाद में हाथ से है ना कि उंगली से डिज़ाइन भी बनाएंगी। तो हमने भी थोड़ी सी डिज़ाइन बनाई थी, वो भी आप सभी को दिखाएंगे। तो बुआ थोड़ा सा अच्छे से बना लेती हैं, लेकिन उतने अच्छे से हमसे नहीं बन पाई थी, तो हमने कहा हम भी बनाकर देखते हैं, क्योंकि पहले हमने बहुत सारी डिज़ाइन बनाई है, लेकिन अब की बार बहुत दिनों से हमने डिज़ाइन नहीं बनाई है बठिया ठिया में। तो यहाँ पर हम बना रहे थे, बनाने की कोशिश कर रहे थे कि हम भी बनाकर देखते हैं। तो कुछ उंगलियों से इस तरीके से बनाई जाती है बठिया में डिज़ाइन, तो बहुत ही अच्छे से बन जाती है, दिखने में बहुत ही अच्छी लगती है जब पूरा बठिया बन जाता है। और यही जो डिज़ाइन है, जब एक साथ में पूरा बठिया में गोबर लगाया जाता है तब डिज़ाइन बनाई जाती है, तब तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन हमारा बठिया में 2-3 बार गोबर लगाया गया है, तो इसी वजह से इतने अच्छे से नहीं बन पाई है, लेकिन फिर भी अच्छी लग रही है इस तरीके की डिज़ाइन। तो ऐसे ये डिज़ाइन बनाई जाती है बठिया में। तो आप सभी भी बताना कि आप सभी के यहाँ ऐसे बनाई जाती है या नहीं बनाई जाती है। तो हमारे यहाँ तो बठिया में भी डिज़ाइन बनाई जाती है, क्योंकि सभी चीज़ों में डिज़ाइन ज़रूर ही बनाई जाती है। तो कई तरीके से भी बनाई जाती है। तो यहाँ पर और डिज़ाइन और तरीके से भी हम डिज़ाइन बना रहे थे, देख रहे थे बनाकर कि ऐसे भी बनाए तो ऐसे भी अच्छी लगेगी। तो जैसी जो कोई बठिया में डिज़ाइन बना पाता है उसी तरीके की बना लेता है। तो हमने तो कुछ इस तरीके की बनाई है, लेकिन दिखने में बहुत ही अच्छी लगती है कैसी भी बनाओ, क्योंकि ये जो उंगलियों से डिज़ाइन बन जाती है बहुत ही अच्छी डिज़ाइन बनती है। और एक हमारे दोस्त ने कमेंट किया है कि आपके घर में भैंस तो है फिर भी दूध नहीं रहता है। तो हाँ, ऐसा हो जाता है कभी-कभी, क्योंकि भैंस दूध देना बंद कर देती है 4-5 मंथ के लिए। तो अब फिर से दूध आने ही वाला है, बस 2-3 महीने की बात है।
और इधर हमारी भैंस का सींग टूट गया था, तो आज आप सभी को दिखाते हैं क्योंकि अब ठीक भी हो गया है, थोड़ा थोड़ा ही रह गया है। तो ये हमारी भैंस का सींग टूटा है और ऊपर की जो सींग की चोन है वो भी टूट गई है और जो ऊपर वाला है वो तो बिल्कुल निकल ही गया है। तो काफ़ी दिक्कत हुई थी, भैंस के दर्द भी हो रहा था। तो पापा अभी भी इसको गोलियां खिला रहे हैं क्योंकि प्रेग्नेंट भी है भैंस, तो इसी वजह से थोड़ा सा डर भी लग रहा था गोलियां वोलियाँ खिलाते हुए। लेकिन फिर डॉक्टर से सलाह ली तो उन्होंने ही गोलियां लिखी थी, वही गोलियां खिला रहे हैं। दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा था तो उससे दर्द है ना कि कम हो गया है। और इधर हमारा गोबर वोबर लग गया था, उसके बाद में नहा धो चुके हैं क्योंकि गोबर लगाना था तो सुबह के टाइम हम नहीं नहाए थे। तो बुआ ने पहले से ही बता दिया था कि आज गोबर लगाना है बटिया में, तो हमने कहा चलो बाद में ही नहाएंगे। तो गोबर वोबर लगाने के बाद में फिर नहा लिए थे। उसके बाद में खाना आना तो हमारा पहले ही बन गया था और बर्तन वर्तन भी सारा काम हो गए थे। उसके बाद में ही गोबर लगाने के लिए गए थे। और इधर उसके बाद में ये है लमसम 2 या 2:30 बजे का टाइम, तो यहाँ पर हमारी रसोई में इतने टाइम धूप आ जाती है। तो इतने टाइम हम बना रहे थे चाय और भून रहे हैं नमकीन, जो कि आरोही ने बोला कि नमकीन मम्मा भून दो, तो हमने कहा चलो भून देते हैं। और आरोही को नमकीन बहुत ही ज़्यादा पसंद है और चाय के साथ में ही खाएंगी, तो हमने कहा चलो भून देते हैं, क्योंकि आरोही को जो चीज़ पसंद होती है वो चीज़ हम ज़रूर ही बना देते हैं। और आरोही यहीं पर बैठी हुई है, जब तक नमकीन नहीं भून गई थी आरोही नहीं यहाँ से उठ कर गई थी। और आज का ब्लॉग दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।